दोस्तो भारतीय टीम ने पहला टेस्ट मैच बांगलादेश को काफी बुरी तरह हडा कर टेस्ट मैच कर लिया अपने नाम तो आई दोस्तो जानते हैं कि इस टेस्ट मैच में कौन से खिलाडी को मिला प्लेयर आफ दा मैच और कौन से खिलाडी ने भारत की तरफ से करी गेंदबाजी करने का फैसला किया इसके जवाब में बांगल देश की शुरुआत गेंदबाजी में काफी शांदार रही क्योंकि भारत के शुरुआती तीन विकेट 34 रन के स्कोर पर गिर चुके थे जहां रोहित 6 शुमान गिल बिना खरता खुले आउट हुए थे और दोस् ने भी 46 रन बना दिये थे इसके जवाब में दोस्तों बांगलादीस के वल 119 रन बनाकर ऑल आउट हो गया था और गेंदबाजी में पहली इनिंग में बुम्रा ने चार विकेट लिये थे तो बाकी गेंदबाजों ने भी सिरार आकास दीप और रविंद्र जड़ेजा को दो विकेट हात लगी थी इसके जवाब में जब भारत की टीम अपनी दूसरी पारी की शुरुआत करने उतरी तो फिर भारत की शुरुआत फिर बेकार रही क्योंकि कप्तान रोहिट पांस तो जैसवाल 10 रन बना कर आउट हो गये थे लेकिन दोस्तों इसके बाद गिल ने इस मैच में कमाल का परदशन करा लेकिन इसी बीच कोली केवल 17 रन बना कर राउट हो गये थे लेकिन इसके बाद तीसरे दिन रिशाप पंत और शुमान गिल ने कमाल की पारी खेलते हुए शतक पूरा कर दिया था जहां पंत तो 109 रन बना कर राउट हो गये थे लेकिन ग वाब में दोस्तो बानलादेश की टीम चौथे दिन केवल दोस्तो चौथीस रन बनाकर ओल आउट हो गई और उनके कप्तान नाजिमूल शंतों ने प्यासी रनों की सबसे सांदार पारी खेली लेकिन दोस्तो इस मैच को भारत की टीम ने काफी अराम से जीत लिया जाएंस मैच में दूसरी इनिंग में रवी चद्रन अश्विन को छे वी किठात लेगी थी तो जड़ी जाने भी तीन वी के चटकाय थे और बुम्रा ने एक लिया ठाथ जहां भारत की टीम ये मुकाबला जीटकर इस सीरीज में एक जीरों की बड़ी बड़त बना चुकी है यानि कि भारत की टीम अब ये test series किसी भी हालत में नहीं हारेगी ऐसे में इस test series में कमाल का परदेशन करने के लिए अश्विन को player of the match चुना गया जहां उन्होंने इस test match में पूरे 6 विकेट भी अपने नाम किये और दोस्तों उन्होंने पहली इनिंग में 103 की शांदार पारी खेली थी और दोस्तों उन test match के hero रवी चंदन अश्विन शुमाल गिल रिशब पंत जस्परीत बुमराओर रविंद्र जड़ेजा रहे